मित्रों नमस्कार। दो बात आपसे, अरे बहसू काका <laughs> बार बार याद दिलाना पड़ता है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में जब अटल जी ने परमाणु बम का परीक्षण किया था पोखरण में, सब भारत के खिलाफ हो गए थे, फ्रांस साथ दिया था। ये जो 2019 में 370 पे जो मामला हुआ, फ्रांस, ये जो पाकिस्तान ने जुगाड़ लगाया कि कहीं से ये चीन मदद करे, जब कश्मीर वगैरह का मामला हुआ तो यूएन काउंसिल में या ऐसे महत्वपूर्ण जगहों पे भारत के साथ फ्रांस खड़ा रहा है। फ्रांस में आके सेटल हो गए हैं, मरने मारने पर उतारू हो गए हैं। यूँ कह लीजिए कि लेफ्ट के मिडिल है। हम्म, <laughs> वही यूरोप है जहाँ पे हिटलर जैसे लोग, ये अब आपको सुधरे हुए कलाकार दिखाई दे रहे हैं। ये लोग बहुत झगड़ालू थे, ये बहुत बहुत आपस में मारपीट और बहुत इस तरह के लोग थे। मोदी जी बहुत नेताओं से मिलते हैं, इतनी प्यार से मिलते हैं। अभी जो बाइडेन से मिले और कितने कितने, मतलब यहाँ तक कि नवाज शरीफ की नतनी की शादी ब्याह में भी मोदी जी गए थे, उनसे भी मिले थे। वो बहुत बहुत सबसे मिलनसार आदमी है, पूरी दुनिया को वसुधैव कुटुंबकम समझते हैं, सबको अपना प्यारा समझते हैं। खैर, मोदी जी की फ्रांस विजिट में देख रहा था मित्रों, तो उसमें एकाएक ये तो मैं भी सुना था, जैसे आपको पता है कि वहाँ पर इस तरह से एक सत्रह साल के बच्चे का सही में गलती से क्या है, क्योंकि वीडियो देखने पे ऐसा लगता है कि गाड़ी रुकी थी, आ, पुलिस वाले कुछ बातचीत किए, एकाएक क्या हुआ कि वो सत्रह साल का नहल करके बच्चा था, वो अल्जीरियन डिसेंट का जो गाड़ी आ गया। अच्छा, अल्जीरिया डिसेंट का बात करते हैं कि अल्जीरिया असल में पहले फ्रेंच का, जैसे हम लोग गुलाम ये फिरंगियों के रहे हैं उसी तरह से, तो कई इस तरह के देश है, कई इस तरह की चीज़ें हैं जो अभी भी फ्रांस का उस पर कंट्रोल है और डायरेक्ट इनडायरेक्ट। समय तो बदल गया, लेकिन मुझे लगता है कि जिस तरीके से फ्रांस के अंदर और जिस तरीके से वहाँ के पुराने लोग हैं, तो कहीं ना कहीं वो खुंदस तो नहीं कहेंगे क्योंकि खुंदस बड़ी बात हो जाएगी, लेकिन जिस तरह से हुआ है, अब बताइए दो ऐसे चर्च इन लोगों के जला दिए जो अब आ, इस साल को अगर जोड़ लिया जाए तो समझिए करीब चार सौ चार सौ का पाँच छः सौ साल पहले बना था, उसको दोनों चर्चों को जला दिए। अब वो क्या कहना चाह रहे हैं? वो ये कहना चाह रहे हैं कि हमारे ऊपर जो जुर्म हुआ है, बापे दादे परदादे, और अब हम धीरे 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 फ्रांस में आके सेटल हो गए हैं, मरने मारने पर उतारू हो गए हैं, क्योंकि इतना बड़ा धरना है, इतना बड़ा प्रदर्शन, हमको तो चिंता है कि वहाँ पर जा रहे हैं मोदी जी तो वहाँ पे स्थितियाँ क्या बनेंगी, क्या सेंसर है, और वहाँ पर भी ये मत ये मत समझिए कि फ्रांस की बात हो रही तो फ्रांस में भी सब वहीं पे ऐसे ही हैं, वहाँ पर भी ऐसे पत्रकार हैं और लेफ्ट वाले बड़े बड़े, कहीं नहीं, लेफ्ट वाले कहीं पर भी उनको कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि ऐसी दुनिया रहेगी, वहाँ पर भी आग लग रही है। पता है कितनी गाड़ियाँ, सैकड़ों हजारों गाड़ियाँ, ऐसे चर्च, ऐसे दुकानें, ऐसे मॉल जला दिए, लेकिन उसको भी ये लोग कह रहे हैं कि इनके साथ नाइंसाफ़ी हुई है। हम तो देख के परेशान हो गए। एक दो यूट्यूबर है पाकिस्तान के, उनका भी मैं देखा तो वो वहाँ तक तो बड़े शांत थे, जहाँ तक ये आग जनी हुई या इस तरह गाड़ियाँ जलाई गई, लेकिन जैसे ही उनको पता चला, न्यूज़ में आया कि कुछ लोगों को फ्रेंच पुलिस ने गिरफ्तार किया है, मारना पीटना चालू कर दिए। भाई साहब, उनको जमा नहीं बात कि हम आग लगाएं एक बात, लेकिन ये आप मारपीट नहीं, ज़बरदस्ती गलत काम नहीं कर सकते। दुनिया में बहुत लोग हैं लेफ्ट की भी लेफ्ट है, या यूँ कह लीजिए कि लेफ्ट के मिडिल है। हम्म <laughs> खैर, तो ये घटना बड़ी तकलीफदायक और बड़ा मतलब फ्रांस, और जहाँ तक मैक्रोन साहब का मैं बताऊँ आपको, मैं देखते देखते ये देख रहा था, उनका भी सेकेंड टर्म है, मोदी जी की तरह उनका भी ये दूसरी बार जीते हैं और सब कुछ ठीक ठाक है। ये इतनी बड़ी घटना हुई है तो मुझे लगता है कि एक बार फिर ये इतिहास करवट लेगा कि करवट नहीं लेगा या बातें, क्योंकि ये बातें इतनी आसानी से मुझे नहीं लगता ख़त्म हो जाएंगी, क्योंकि कारण ये है वही यूरोप है जहाँ पे हिटलर जैसे लोग, ये अब आपको सुधरे हुए कलाकार दिखाई दे रहे हैं, ये लोग बहुत झगड़ालू थे, ये बहुत बहुत आपस में मारपीट और बहुत इस तरह के लोग थे। और रहा सवाल जैसे फ्रेंच का, तो वहाँ की फ्रेंच एक स्पेशल, वो अपने आप को बड़े प्राउड फील करते हैं, बड़े आत्मसम्मानी फ्रेंच होते हैं। और वहाँ पे जो रहने वाले जो माइनॉरिटी कह लीजिए, उस तरह के बहुत लोग हैं। और बड़ी कहा जाता है कि उनके साथ व्यवहार ठीक नहीं होता है, उनके हमेशा ड्राइविंग लाइसेंस चेक करेंगे, उनको छोटी छोटी चीज़ में रोकेंगे, पकड़ेंगे, परेशान करेंगे। अब देखिए, किसी के बाबे दादे किसी से पैर दबवाते थे, अब एकाएक झटके में पता चले कि हमको इनका ऐसा करना पड़ेगा, तो सबके बस का नहीं है। वो जान लीजिए कि बहुत आत्मसम्मानी या, लेकिन देश कानून व्यवस्था आत्मसम्मान और असम्मान से तो चलती नहीं है। अगर वो फ्रेंच है, माइनॉरिटी है, चाहे कुछ भी है, तो उनको मानना पड़ेगा, आपको उसी तरह व्यवहार करना पड़ेगा। और मैक्रोन साहब के तो जो होम मिनिस्टर हैं, जैसे हमारे यहाँ modi जी के होम मिनिस्टर अमित शाह जी हैं, वहाँ के जो होम मिनिस्टर हैं वो भी अल्जीरिया, उनके जो क्या कहते हैं ओरिजिन अल्जीरियन वो भी है, लेकिन वहाँ पर भी जो क्या कहते हैं विपक्षी लोग हैं, जैसे यहाँ पे भी हुआ था ना मीटिंग, सब पार्टी लोग इकट्ठा होके, सत्रह पार्टी इकट्ठा होके गुट बना रहे हैं कि 2024 में कुछ कर देंगे, और उसमें एक तो डाल दिया आ, कि ये सब लोग इकट्ठा इसके लिए हुई है कि टैक्स वैक्स का नहीं, वो तो बड़ा लंबा, खैर हम लोग बात कर रहे हैं फ्रेंच वाली, इसलिए बात करेंगे। तो इतनी बड़ी महीनों से ये चल रहा है, जैसे विश्वास नहीं होता। जैसे हमारे जैसे लोग जो देसी टाइप के लोग हैं, गांव में ही पले बढ़े बुजुर्ग हो गए, वो यही सोचते हैं कि दुनिया सीधी सादी है, लेकिन ऐसा नहीं है। मुझे लगने लगा है कि जो हम लोग कैलकुलेट करते हैं उसकी आगे अभी कैलकुलेशन शुरू होती है, जितना हम जानते हैं। खैर, modi जी जा रहे हैं और modi जी का मैंने देखा है, फोटोग्राफ देखे हैं, वीडियो देखा है मैंने, मैक्रोन से जो गले मिलते हैं या पोस्चर होता है तो पता चलता है कि कितना गर्मजोशी से मिल रहे हैं। राफेल वगैरह की भी बातचीत चल रही है, क्योंकि जब हथियार नहीं रहेगा तो लड़ेंगे कहाँ से। तो फ्रांस हमेशा भारत के पक्ष में रहा है। वैसे आपको एक अजीब सी बात बता दें, <laughs> उन्नीस सौ अट्ठानवे में जब अटल जी ने परमाणु बम का परीक्षण किया था पोखरण में, सब भारत के खिलाफ हो गए थे, फ्रांस साथ दिया था। ये जो 2019 में 370 पे जो मामला हुआ, फ्रांस, ये जो पाकिस्तान ने जुगाड़ लगाया कि कहीं से ये चीन मदद करे, जब कश्मीर वगैरह का मामला हुआ तो यूएन काउंसिल में या ऐसे महत्वपूर्ण जगहों पे भारत के साथ फ्रांस खड़ा रहा है। तो दोस्ती मित्रता ज़बरदस्त है। अब ये देखिए कि इस तरह की चीज़ें जो हो रही हैं, इस इतने पुराने पुराने चर्चे जलाए जा रहे हैं, इतने लोग मारे गए। अब तो धीरे धीरे न्यूज़ भी कम होने आने लगी, क्योंकि अब वहाँ पर भी क्या हो रहा है वो तो फ्रेंच लोग ही जाने, मैक्रोन साहब और उनकी टीम ही जाने। लेकिन तकलीफ़ होती है। अब तकलीफ हो से हो के आप क्या कर सकते हैं, क्योंकि पता ही नहीं है सच्चाई क्या है इसके पीछे। बस एक, अब वो लड़की जो जिसके बेटे की मौत हो उसकी माताजी, मतलब नायल की नानी आके कहीं कि उसके नाम पर ये लोग इतना बड़ा आप काम मत करिए, ऐसा गलत काम, इतना बड़ा जो क्या। अब क्या कह सकते हैं कि एक इस तरीके की बात पर पूरा फ्रांस ऑलमोस्ट समझिए कि एक महीना हो गया, कहीं वो जल रहा है, कहीं वो जल रहा है, कहीं इधर आग लग गई, कहीं वहाँ पर भी भड़काऊ लोग हैं, लेफ्ट वाले वहाँ पर भी लोग हैं, वहाँ पर भी विदेशी, अरे विरोधी पार्टियाँ वहाँ पर भी हैं। हर जगह पत्रकार भी जान ही रहे हैं अपने यहाँ, जरा घुमाइए नज़र की कितने कितने पत्रकार हैं। <laughs> काम धंधा छोड़ देंगे, यूट्यूब पर आ जाएंगे, लेकिन बोलेंगे नीतियों के खिलाफ ही, क्योंकि लेफ्ट राइट मिडिल बड़ा ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन है। मित्रों, अब बात को विराम देते हैं, देखिए क्या होता है और modi जी वहाँ जाए, सब कुछ हालचाल वहाँ का फ्रांस का अच्छा ले आए, सब कुछ ठीक ठाक रहे। लेकिन ये जो चल रहा है फ्रांस में वो ठीक नहीं है। कोई भी जिम्मेदार हो, कैसे भी हो, उस पर काबू पाना चाहिए। इतने दिन तक इस तरीके का ठीक नहीं है, जलाओ घिराओ। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।
चैनल सब्सक्राइब कर लिया करिए और थोड़ा लाइक कमेंट भी लिखिए कि किस तरह वीडियो देखना चाहते हैं। Once more om. नमस्कार।